National Conference का झंडा रंग से लाल नहीं है, बल्कि इसमें सैकड़ों लोगों का खून शामिल है। उमर अब्दुल्ला ने इस तरह का बयान दिया था और उसके बाद National Conference के झंडे को लेकर सियासी लीडरान ने अपना अपना रद्द अमल जाहिर किया। बीजेपी जम्मू कश्मीर के इंचार्ज सुनील शर्मा ने दरअसल ये कहा था कि National Conference हमेशा से अस्करियत पसंदों के साथ हाथ मिलाती आई है, इसलिए National Conference का नाम बदलकर सेपरेटिस्ट कॉन्फ्रेंस रखना चाहिए। और उसके बाद उमर अब्दुल्ला ने उनके इस बयान पर रद्द अमल जाहिर करते हुए कहा कि सुनील शर्मा क्या जानते हैं कि National Conference का ये जो एजेंडा है ये रंग से लाल नहीं बल्कि इसमें हजारों लोगों का खून शामिल है, जिन्होंने उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर अभी तक इस मुल्क के लिए अपनी जानें कुर्बान की। लेकिन उसके बाद बीजेपी के नेशनल जनरल सेक्रेटरी और जम्मू कश्मीर के इंचार्ज तरुण चुग ने उमर अब्दुल्ला के इस बयान पर कहीं सवालिया निशान खड़े कर दिए। उन्होंने ये कहा कि National Conference का झंडा इसलिए लाल है क्योंकि ये कश्मीरी पंडितों के खून से रंगा गया है। तरुण चुग ने कहा कि National Conference ने जम्मू कश्मीर में कत्लेआम करवाया है, यहां पर हजारों की तादाद में बेगुनाह लोगों का कत्ल किया गया। और उन्नीस सौ नब्बे में आप जानते हैं कि जब कश्मीरी पंडितों के साथ जुल्म हुआ, कश्मीरी पंडितों को वहां पर मारा गया और उसके बाद उन्हें पलायन करके जम्मू आना पड़ा। लेकिन यहां पर बीजेपी के नेशनल जनरल सेक्रेटरी और जम्मू कश्मीर के इंचार्ज ने अब्दुल्ला फैमिली और मुफ्ती फैमिली पर कहीं सवालात खड़े कर दिए। उन्होंने कहा कि अब्दुल्ला फैमिली और मुफ्ती फैमिली ने हमेशा सरहद पार लोगों से हाथ मिलाए और जम्मू कश्मीर के लोगों की जिंदगियों को जहन्नम बना के रखा। उन्होंने कहा कि इस तरह से कहना कि जम्मू कश्मीर National Conference का झंडा इसलिए लाल है क्योंकि इसमें जम्मू कश्मीर के लोगों का खून मिला है, तो ये पूरे जम्मू कश्मीर की बेइज्जती होगी। उन्होंने कहा कि हम सब जानते हैं कि अब्दुल्ला फैमिली ने किस तरह से कश्मीरी पंडितों का कत्लेआम करवाया। और उसके साथ ही साथ तरुण चुग ने यह भी कहा कि अब्दुल्ला और महबूबा, अब्दुल्ला और मुफ्ती फैमिली ने हमेशा ऐसी ताकतों के साथ हाथ मिलाया है जिन ताकतों ने जम्मू कश्मीर के लोगों की जिंदगियों को जहन्नम बनाया है। तरुण चुग ने यह भी कहा कि जम्मू कश्मीर इस वक्त पूरे मुल्क में एक मोस्ट सिक्योर स्टेट है, क्योंकि यहां पर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की जानिब से जो डेवलपमेंट की गई है, जो प्रोग्रेस की गई है, जो पॉलिसीज़ यहाँ पर अपनाई जा रही है, इसके चलते जम्मू कश्मीर मुल्क भर में एक मोस्ट सिक्योर स्टेट बन चुकी है। उनने यह भी कहा कि जम्मू कश्मीर के लोग पूरी तरह से तैयार हैं कि वो आने वाले इंतखाबात में अब्दुल्ला फैमिली और मुफ्ती फैमिली को सबक सिखाएँगे। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि अब जम्मू कश्मीर के लोग पूरी तरह से जान चुके हैं कि किस तरह से पाकिस्तानी ताकतों के साथ महबूबा यानी मुफ्ती फैमिली और अब्दुल्ला फैमिली ने हाथ मिलाए और किस तरह से वहाँ पर एंटी बीजेपी फोर्सेस को जम्मू कश्मीर में फैसिलिटेट किया जा रहा है। लेकिन आपको बता दें कि उमर अब्दुल्ला ने सिर्फ़ ये कहा था कि National Conference का झंडा इसलिए लाल है, इसमें कोई रंग शामिल नहीं, बल्कि इसमें हज़ारों लोगों का खून शामिल है, जिन्होंने उन्नीस से लेकर अभी तक इस मुल्क के लिए कुर्बानियाँ दी। और ख़ासकर हमारे पार्टी वर्कर्स ने इस झंडे को सेंचने के लिए अपनी जानू का नजराना पेश किया। मेरे पास एक लंबी फहरिस्त है। अगर मैं नाम गिनवाने पर आ जाऊँ तो काफ़ी वक्त लग जाएगा। लेकिन उसके बाद National Conference के झंडे को लेकर सियासी लीडरान की बयानबाजी शुरू हो गई। और यह कहा गया कि National Conference ने जम्मू कश्मीर में कत्लेआम करवाया है और National Conference का झंडा इसीलिए लाल है क्योंकि इसमें कश्मीरी पंडितों का खून शामिल है। इस झंडे को कश्मीरी पंडितों के खून से रंगा गया है। बहरहाल अब देखना ज़रूर होगा कि National Conference के लोग तरुण चुग के इस बयान पर किस तरह से अपना रद्द अमल ज़ाहिर करते हैं।